Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। ये देखिए, इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, cardigan, Kurti, girls sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, cap आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत देखिए हमारा ये पैटर्न आया है। ये देखिए हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए ये हमारे पैटर्न का बैक साइड है। ये देखिए, इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थ्री के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने थ्री फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे सीधे बुनने हैं तो बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और सिलाई के ऊपर से देखिए ऐसे धागा ले जाएंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा भी हम सीधा बुनेंगे। तो देखिए ऐसे सिलाई के ऊपर से धागा ले जाएंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, ये एक फंदा हमने उल्टा बुना, फिर धागा पीछे करेंगे। अब दो फंदे हमें सीधे बुनने हैं तो देखिए ऐसे सीधी साइड से नहीं डालेंगे सिलाई, ऐसे बैक साइड की तरफ से डालेंगे सिलाई। और देखिए सिलाई के ऊपर से ऐसे ले जाएंगे धागा और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर देखिए सीधी साइड से नहीं डालनी है सिलाई, ऐसे बैक साइड की तरफ से डालेंगे सिलाई। और देखिए जो धागा है सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर देखिए एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। ये देखिए जो सीधे फंदे बुनने हैं उनमें देखिए हम बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और सिलाई के ऊपर से धागा ले जाके इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदे सीधे। जो फंदे हमारे सीधे आएंगे उनको हमने बैक साइड की तरफ से सिलाई डालनी है और ऐसे सिलाई के ऊपर से धागा ले जाना है। फिर एक फंदा उल्टा, फिर देखिए नेक्स्ट हम दो फंदे सीधे बुनेंगे तो देखिए ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और देखिए सिलाई के ऊपर से धागा ले जाएंगे। ये एक फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदे में भी सेम प्रोसेस रिपीट होगा। ऐसे देखिए बैक साइड की तरफ से हम सिलाई डालेंगे फंदे में और देखिए धागे को सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे ऐसे और इस फंदे को सीधा। फिर एक फंदा उल्टा, दो फंदे ऐसे सीधे आ जाएंगे, ये देखिए। फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से देखिए जो फंदा उल्टा है वो बैक साइड से सीधा आएगा। तो देखिए जो सीधा फंदा है इसमें भी हमने सिलाई ऐसे बैक साइड की तरफ से डालनी है और धागे को ऐसे सिलाई के ऊपर से ले जाते हुए इस फंदे को सीधा बुनना है। फिर धागा अपनी साइड, फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो दो फंदे सीधे आए हैं बैक साइड से उल्टे आएंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने ये दो फंदे उल्टे बुन लेने हैं ऐसे। फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जो सीधा फंदा आ जाता है इसमें देखिए हमने ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालनी है और धागे को देखिए ऐसे सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर दो फंदे उल्टे, ये देखिए धागा पीछे, फिर देखिए एक फंदा सीधा। तो देखिए जो सीधा फंदा आता है इसमें देखिए ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और देखिए हमने इस तरीके से नहीं बुनना है, ऐसे नीचे से नहीं लाना है हमने धागा, ऐसे ऊपर से ले जाना है, सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे धागे को और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर देखिए दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर एक फंदा सीधा बुन लेंगे। ये देखिए लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारे पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, जो फंदा उल्टा है उसको हमने उल्टा ही बुनना है, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमारे दो फंदे सीधे आ जाते हैं तो इनको हम सीधा ही बुनेंगे। तो देखिए बैक साइड की तरफ से ऐसे सिलाई डालेंगे। अब देखिए धागे को हमने सिलाई के नीचे से नहीं लाना है, धागे को हमने सिलाई के ऊपर से ले जाना है और इन फंदों को सीधा बुनना है। ये देखिए जैसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, धागे को सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे और ये दो फंदे सीधे आ गए। फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, दो फंदे सीधे आ जाएंगे। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से अपने पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए, अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। तो देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जो सीधा फंदा है इसमें हमने ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालनी है और सिलाई के ऊपर से धागा ले जाना है, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। ये देखिए इस तरीके से आने लग जाएगा हमारा पैटर्न बैक साइड से। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपने पैटर्न की फोर्थ रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए बैक साइड से फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए इस तरीके से हमारा पैटर्न दिखने लग गया ये बैक साइड से। और देखिए ये फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। बैक साइड से देखिए जो सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.